मध्य प्रदेश के खंडवा के कोतवाली थाना क्षेत्र के अंतर्गत आने वाले घासपुरा में तीन दिन पहले रात को राजेश पवार के गैस गोदाम में एक के बाद एक हुए ब्लास्ट से हड़कंप मच गया था। ब्लास्ट के चलते छः सात लोग घायल हुए थे, जिनमें राजेश पवार की पत्नी माधुरी पवार भी थी। उन्हें गंभीर अवस्था में खंडवा जिला अस्पताल भेजा गया था, जिसके पश्चात प्राथमिक उपचार करके उन्हें खंडवा से इंदौर रेफर कर दिया गया था। आज माधुरी राजेश पवार का शाम को लगभग सात बजे के आसपास इंदौर में इलाज के दौरान निधन हो गया। उनके शरीर को वहाँ से यहाँ लाया जाएगा या वहीं उनका अंतिम संस्कार होगा, इस बात को लेकर कंफर्मेशन नहीं है। परंतु उनके परिवार के लोगों ने बताया कि आज शाम को इंदौर में उनका निधन हो गया है। वहीं राजेश पवार को पुलिस ने गिरफ्तार करके जेल भेज दिया था। इस मामले के घटित होने के पश्चात लगातार खाद्य विभाग की टीम जिले भर में कार्रवाई कर रही है। एक के बाद एक दबिश देकर कार्रवाई की जा रही है। लोगों का ये कहना है, ये कार्रवाई पहले हो जाती तो शायद इस तरह का हादसा नहीं होता। खुद राजेश पवार बर्बाद हो गया, उसका मकान टूट गया, उसका पूरी संपत्ति नष्ट हो गई, उसकी पत्नी का निधन हो गया, उसके, उसका जो बच्चा है वो भी झुलस कर इस समय हॉस्पिटल में एडमिट है, उसकी पूरी ज़िंदगी बर्बाद हो गई। अगर प्रशासन पहले जाग जाता तो शायद ऐसा ना होता। लोगों का ये कहना है कि इसमें राजेश का तो नुकसान हुआ ही, लेकिन जिस तरह की घटना थी, गनीमत ये रही कि उससे बहुत ज़्यादा नुकसान नहीं हुआ, संपत्ति का नुकसान हुआ, अन्यथा बहुत बड़ा नुकसान हो सकता था जिस तरह का वो घटनाक्रम था। आगे सबक लेने की ज़रूरत है।